जय माँ। एक युवान भारतीय नौका सैन्य में काम करता था। वह श्री माताजी के बारे में एक पुस्तक पढ़ के आया था और उनका आत्मा श्री माताजी से ओतप्रोत होने लगा था। उसने जब आश्रम की मुलाकात ली और दूसरी दफ़ा भी आने लगा तो नलिनी से कहा, मैं श्री अरविंद और श्री माताजी से थोड़े पुस्तक लेना चाहता हूँ। क्या मैं दो तीन पुस्तक परचेस कर सकता हूँ? नलिनी ने उत्तर दिया, आप माधव पंडित जी से जाके मिलिए। युवा गया माधव पंडित के पास और अपनी इच्छा व्यक्त की। उसके पास नेवी के बारे में एक किताब थी। वो चाहता था कि ये किताब वो श्री माता जी को भेंट में अर्पण करे। उन्होंने माधव पंडित से पूछा, क्या ये किताब मैं भेंट कर सकता हूँ? माधव पंडित ने हाँ बोला और श्री माता जी को अर्पण करने के लिए वो किताब लेके श्री माँ के पास पहुँचा। जब वो युवान श्री माता जी के मिलने के बाद नीचे आया, तब माधव पंडित ने वो युवान के सामने पुस्तकों का एक ढेर लगा दिया। The life divine, the synthesis of yoga and और कई पुस्तकें उसमें थी। मानो श्री अरविंद का प्रकाशित हुआ हर एक पुस्तक वो ढेर में था। युवा तो स्तब्ध हो गया। उसने सोचा था कि मैं एक दो पुस्तक परचेस कर लूँगा। इतनी सारी किताबें परचेस करने का उनका मन नहीं था। वो थोड़े संकोच से माधव पंडित से कहने लगा, मेरे पास इतनी सारी किताबें खरीदने के पैसे नहीं हैं। मैं एक दो किताबें परचेस करना चाहता हूँ। माधव पंडित ने उत्तर दिया, श्री माताजी की ओर से आपको ये सारे पुस्तक भेंट में दिए गए हैं, आपको कोई रकम देनी नहीं है। युवान श्री माताजी के स्मरण में वहीं मग्न हो गया। जय माँ।